नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप? मैं संजय गुप्ता। दोस्तों 29 अप्रैल का दिन अपने आप में बेहद खास दिन है। जी हाँ, 29 अप्रैल को आखिर क्या मनाया जाता है, क्या आपको पता है? 29 अप्रैल को international dance day मनाया जाता है। हालांकि इस बात को सुन के लड़के और लड़कियां काफी खुश हो गए होंगे, क्योंकि वर्तमान समय में इस आधुनिक युग में लड़के और लड़कियां ही नहीं, हर उम्र के लोग रील्स बनाने में काफी एक्टिव हो गए हैं और खास तौर पे डांसिंग वाले रील। तो 29 अप्रैल आज का यह जो दिन है काफी इतिहास भरा है। आखिर 29 अप्रैल को ही international dance day आखिर क्यों मनाया जाता है, क्या आपको पता है? नहीं पता है? चलिए मैं आज आपको बताता हूं। 29 अप्रैल को ही डांस दिवस क्यों मनाया जाता है। वो इस वजह से मनाया जाता है क्योंकि फ्रांसीसी एक व्यक्ति थे जो कि बहुत ही फेमस डांसर थे, जिनका नाम था जीन जॉर्जस नोवरे। जी हाँ, जीन जॉर्जस नोवरे का जन्म ही 29 अप्रैल को हुआ था। वो काफी फेमस डांसर थे और उनका जन्म जो हुआ था 1727 में हुआ था और तब से लेकर एक मुहिम चलाई जा रही थी और उनका नाम काफी फेमस था। उनकी यादगार में उनके जन्मदिन पे, अ, कई सारे डांस आयोजन कंपटीशन करवाया करते थे और सन 1982 से सन 1982 से आखिरकार वह दिन आ ही गया और 29 अप्रैल का वह दिन घोषित कर दिया गया जब international dance day मनाया जाएगा। और 1982 में ही 29 अप्रैल को पहला international dance day मनाया गया। अब भैया डांस के कई सारे फायदे होते हैं और यह डांस आज का डांस नहीं बल्कि प्राचीन काल से चलता आ रहा है और डांस के फॉर्म थोड़ा सा चेंज होते गए हैं। जी हाँ, जैसे कि इस समय मॉडर्न पे हिप हॉप हो गया, बॉलीवुड हो गया, कंटेम्प्रेरी हो गया, बहुत सारे डांस किए जाते हैं। लेकिन यह डांस आज का डांस नहीं है। डांस के फॉर्म भले ही अभी नए हैं, लेकिन ये डांस काफी प्राचीन काल से चलता आ रहा है। राजा महाराजाओं के जमाने से चलता आ रहा है। हजारों वर्ष पहले भी डांस किया जाता था। जी हाँ, और डांस करने के कई सारे फायदे भी हैं। एक तो सबसे पहले जो लोग जिम जाते हैं, मेहनत करते हैं कि अपने आप को फिट रखते हैं, उनसे भी बेहतर वो लोग होते हैं जो डांस करते हैं। जी हाँ, जिम में तो एक घंटे बॉडी एक्सरसाइज होती है, लेकिन जो डांस करते हैं वो अगर 2-3 घंटे भी डांस की प्रैक्टिस दिन में करते हैं तो वो एक घंटे जॉगिंग वॉक से भी ज्यादा बेहतर अपने स्वास्थ्य को बना पाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको डांस करने में आपका एंटरटेनमेंट भी हो जाता है, आप मानसिक भी बहुत स्वस्थ हो जाते हैं। बल्कि जिम करने में ऐसा कुछ भी नहीं होता, आपकी बॉडी बनती है लेकिन इतना कष्ट भी नहीं होता है। जिम में आप जाते हो तो आपकी बॉडी दर्द देती है 2-4-6 दिन बाद, लेकिन डांस में ऐसा नहीं होता। डांस में आप अपने मन को खुश करने के लिए, अपने एंटरटेनमेंट के लिए, अपने शौक के लिए, अपने पैशन के लिए आप डांस करते हैं। और योगा करने के बराबर ये हर एक बॉडी का मूवमेंट हो जाता है। और पहले के ज़माने में और अब के ज़माने में अगर हम बात करते हैं कि पहले के ज़माने में जो बच्चे, लड़कियां, औरतें डांस को काफ़ी निचले स्तर पर देखा जाता था। अगर कोई डांस करता था तो उसको काफ़ी गिरा हुआ व्यक्ति समझते थे कि यार ये ये मतलब ऊंचे घरानों का नहीं हो सकता। लेकिन आज वक्त बदल चुका है जनाब। अब आज के इस दौर में ऊंचे ऊंचे घरानों की लड़कियां, बहुएं, लड़के सब डांस करते हैं, क्योंकि आजकल का ये ज़माना चेंज हो गया है और डांस को एक अच्छा स्टैंडर्ड मिल गया है। अब छोटे छोटे बच्चों के अंदर डांस का तो ऐसा टैलेंट होता है कि वो डांस की वजह से ही अपना कैरियर बना लेते हैं, अपना नाम बना लेते हैं, अपने जिले का नाम, अपने माता पिता का नाम, अपने स्टेट का नाम रोशन कर लेते हैं सिर्फ और सिर्फ डांस की बदौलत। तो आज की डेट में बहुत सारे संसाधन भी ओपन हो गए हैं, जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, जैसा कि आप हमारा वीडियो देख रहे हैं। तो बहुत सारे बच्चे तो सोशल मीडिया के माध्यम से डांस सीख रहे हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि डांस कंपटीशन जो आयोजन होता है उसमें जाके पार्टिसिपेट करते हैं, तो उन्हें कम से कम ये पता चलता है कि अभी मैं किस लेवल पे डांस सीखा हूँ। वो कहते हैं ना कि हार आपको एक मौका देती है बेहतर होने का। तो बहुत सारे बच्चे डांस कंपटीशन में भी जाते हैं और कुछ बच्चे तो ऐसे हैं कि डांस के माध्यम से ही अपनी पूरी पहचान बना लेते हैं। खैर, आपका क्या मानना है इस डांस को लेके? और आजकल तो पेरेंट्स भी काफ़ी सपोर्ट करते हैं बच्चों की कि जा बेटा डांस कर ले। पहले के ज़माने में ऐसा नहीं होता था। अगर कोई डांस करने के लिए घर से बाहर निकल जाए, उसकी खैर नहीं, उसके घर वाले इतना धुलाई करते थे उसकी तो डांस भूल जाता था। वो कहते थे पहले तू पढ़ाई कर, फिर उसके बाद डांस करना। लेकिन आज के बच्चे काफ़ी टैलेंटेड हैं। आज के बच्चे पढ़ाई के साथ साथ अदर एक्टिविटीज़ में भी बहुत आगे निकल रहे हैं और उनके पेरेंट्स सपोर्ट कर रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है, उन्हें सपोर्ट करना भी चाहिए, क्योंकि आज हर एक एक्टिविटी पे अगर आपकी समझ नहीं है, आप उनमें इंटरेस्ट नहीं रखते हो, तो शायद आप ज़िंदगी जी नहीं रहे हो। इसलिए पढ़ाई के साथ साथ हर एक एक्टिविटी पे आप पार्टिसिपेट करिए, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करिए, जानकारी लीजिए और सीखते रहिए और जीतते रहिए। खैर, ये वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो सच में अगर अच्छा लगा हो तो औरों के लिए एक शेयर ज़रूर मार देना। और international dance day के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएं। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फेसबुक और इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है, तो तुरंत अभी जाइए और sanjay gupta satna को आप लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब हमारे इस चैनल को करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।